बाधित पेजलापूर्ती के बीच गुरुवार को नगर निगम के उपमहापौर प्रकास सेट और अर्बन प्लानर मंजूर आलम बरगंडा के उसरी नदेश थित पुराना पूल का जाजा लिये जहां शहरी पेजलापूर्ती लाइन के सिफ्टिंग के कारे को इनों ने देखा मौके पर भाजपनेता संजीत सिंग पकू भी उपस्थेट थी यहां यो दिस्तर पर पाइपलाइन सिफ्टिंग का काम ठीकेदार द्वारा गराया जा रहा था बताया गया कि समवेदक रतन गुक्ता की मजूद्गी में मजूद्वारा लगतार शफ्टिंग का काम किया जा रहा है करीब 34 लाज के लागत से खंटोली पेजलापूर्ती के पाइपलाइन को बरगंडा इसी पुराने पूल से हटा कर पस्प्रमंडल द्वारा बनाए बजयागर निगम पूरे निगम आलगे में 3 दिनों तक पेजलापूर्ती बाधित करने की दूचना ति निहाजा बीते बुडवार गया सहर में पेजलापूर्ती बाधित किया गया पूराना पूर में काम चल रहा है पाइप बदलने का इसका अभी हम लोगों ने बहुतिक निशन किया है नगर निगम ने यह गोशना की थी कि चार दिनों तक पानी बाजित रहेगा और चार दिनों के अंदर हम काम कम्प्लीट कर लेंगे अभी हमने बहुतिक निशन किया है यहां हमारे खेकेदार जी जो काम कर रहे हैं काम और दिन रात चल रहा है दोनों सिफ्ट में और अभी हमने देखा कि एक साइड का काम अभी पूरा हो गया है यानि 50% काम पूरा हो गया है बाकि दूसरे साइड का काम चल रहा है और काफी तेजी से काम चल रहा है मुझे लग रहा है कि हम लोगों ने जो गोसना किया है और जंता ने जो मन बना के रखा है कि चार दिन के बाद हमको पानी मिलेगा वह हम पूरा करने का काम करेंगे और चार दिनों के अंदर ही हम पानी सप्लाई देने का काम करेंगे अभी कि जाभी जो इस्थिती हमको देखने में लग रहा है यह चार दिन हमने घोशना किया था कि चार दिन हमको काम करने में लगेगा हाला कि 20 तारिक को हमने पानी देने का काम किया है हमारा साड़े तीन दिन या तीन दिन ही परभावित होगा काफी तेजी से काम चल रहा है और हम काम इस काम को हमको लग रहा है कि नीचित पूरा होगा रहा हम पानिया फूर्ति करने में